जय हिंद दोस्तों, हमारे YouTube channel UPSC PSC with Manisha में आप सभी का स्वागत है। देश के सभी क्षेत्रों में राज्य, जिला या तहसील हो या फिर गांव हो, सभी जगह प्रशासन संबंधी काम IAS, pcs officer करते हैं और उन क्षेत्रों में सुरक्षा संबंधी या रक्षा संबंधी जो काम हैं और जिम्मेदारी हैं वो पुलिस व्यवस्था मतलब ips या pps officer की होती है। इसलिए शासन चलाने में दोनों की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। इसीलिए दोनों को फैसिलिटीज़ भी लगभग बराबर दी जाती है। लेकिन एक फैसिलिटीज़ ऐसी है जो दोनों में अंतर कर देता है। अब आप जानना चाहेंगे कि ऐसी कौन सी फैसिलिटीज़ है जो दोनों को अंतर कर देता है। और मैं यहाँ बता दूं कि ips या pps officer को ये स्पेशल फैसिलिटीज़ दी जाती है, ना कि ias या pcs officer को। अब आप जानना चाहेंगे कि ऐसा क्या है, तो चलिए मैं उसका जवाब देती हूँ। यहाँ पर ips और pps officer को जनता की सुरक्षा के लिए और ख़ुद की सुरक्षा के लिए उनको सरकारी जो बंदूक होती है या पिस्तौल या रिवॉल्वर ये दी जाती है, उनको इसको रखने का अधिकार होता है। लेकिन यहीं पर एक IAS अधिकारी हो या pcs अधिकारी हो, इनको खुद की सुरक्षा के लिए या जनता की सुरक्षा के लिए सरकार की ओर से ऐसा कुछ भी नहीं दिया जाता है। मतलब कि जो हथियार है, गन, पिस्तौल, रिवॉल्वर या बंदूक, ये सब चीज़ें रखने को सरकार की ओर से नहीं दी जाती है। लेकिन यहाँ पर IAS या pcs officer को यह अधिकार दिया जाता है कि उनको अपनी खुद की रक्षा के लिए अगर अपने पास हथियार रखना है, मतलब कि रिवॉल्वर या पिस्तौल रखना है, तो वो इस चीज़ को खुद से अपने पैसे लगा करके रख सकते हैं, लेकिन सरकार की ओर से उनको स्पेशल नहीं दी जाती है। तो यह रही स्पेशल फैसिलिटीज़ जो ips और pps officer को दी जाती है, ना कि IAS या pcs officer को। दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और हमें बताएं कि वीडियो कैसा रहा है।